हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं बिहार B.Ed के सामान्य ज्ञान के कुल 40 क्वेश्चन जो एग्जाम ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंस है। दोस्तों इसके पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और सेट के क्वेश्चंस मैंने अपलोड करके रखा है, अगर आपने उसे अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से आप उसे देख सकते हैं। और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड को शेयर कीजिए। तो देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन कह रहा है, महाभारत से सीथियन बैक्टीरियाई यूनानी तथा हूणों के विषय में ऐतिहासिक जानकारी प्राप्त होती है। कथन आर रामायण से यूनानी शक तथा सिथियनों की जानकारी मिलती है। कथन ए जो है और आर ऑप्शन देखिए यहाँ पे कह रहा है कथन ए सही है, आर गलत है। फिर ऑप्शन बी कह रहा है ए एवं आर गलत है, सी कह रहा है ए गलत है, आर सही है, ऑप्शन डी कह रहा है ए एवं आर सही है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर डी है, ए एवं आर सही है। ठीक है, यहाँ पे जो है महाभारत से सीथियन बैक्टीरियाई यूनानी तथा हूणों के विषय में ऐतिहासिक जानकारी प्राप्त होती है। यहाँ पे महाभारत का उल्लेख किया गया है, तो महाभारत की जो रचना है वो वेद व्यास ने किया था। ठीक है, महाभारत की रचना वेद व्यास ने किया था, जिसे जय संहिता या आदि संहिता भी कहा जाता है या आदि कवि भी कहा जाता है। ठीक है, और नेक्स्ट में देखिए यहाँ पे रामायण से यूनानी शक तथा सिथियनों की जानकारी मिलती है, ये भी सही है। रामायण से जो है यूनानी शक तथा सिथियनों की जानकारी मिलती है। और रामायण की जो रचना है, रामायण की रचना जो है यह वाल्मीकि ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने किसे हराया था? समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, हर्षवर्धन, धर्मपाल। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है हर्षवर्धन ने हराया था। ठीक है, चालुक्य शासक जो था पुलकेशिन द्वितीय ने किसे हराया था? तो हर्षवर्धन ने हराया था, हर्षवर्धन को हराया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बाबर किस भाषा का विद्वान था? बाबर तुर्की, फारसी, उर्दू या फिर हिंदी? तो बताइए बाबर जो था किस भाषा का विद्वान था? वो सबसे अधिक जो है इस भाषा तुर्की भाषा को सबसे अधिक उसको प्रिय था और उसमें वो विद्वान था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बहमनी सम्राट जिसके शासनकाल में रूसी यात्री निकितिन भारत की यात्रा पर आया? अलाउद्दीन बहमन शाह, मोहम्मद शाह प्रथम, कलीम उल्लाह, ताज उद्दीन फिरोज। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बहमनी साम्राज्य जिसके शासनकाल में रूसी यात्री निकितिन भारत की यात्रा पर आया था वो ताजुद्दीन फिरोज के शासनकाल में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। राजा राम मोहन राय ने अपने असाधारण काम के लिए भारतीय संगीत इतिहास में अपनी पहचान बनाई। उनका मुख्य काम इस दिशा में था शिक्षा, धर्म, समाज सुधार, धर्म को ऊंचा उठाना, अंग्रेजों का परिचय। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो समाज सुधार से संबंधित था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, पंजाब केसरी का किताब किसको दिया गया था? तो रंजीत सिंह, भगत सिंह, सरदार बलदेव सिंह या फिर लाला लाजपत राय को। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पंजाब की केसरी का किताब जो है लाला लाजपत राय को दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तीनों गोलमेज सम्मेलनों में दलितों के प्रतिनिधित्व के रूप में कौन शामिल हुआ? महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर, तेज बहादुर सप्रू सप्रू, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो तीनों गोलमेज सम्मेलन में जो है वो भीमराव अंबेडकर जो है वो शामिल हुआ था। यहाँ पे महात्मा गांधी की चर्चा हुआ है, तो बताइए आप, आप हमें कमेंट में बताइए कि जो है महात्मा गांधी वो कौन से सम्मेलन में शामिल हुआ था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो था वो तीनों गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, सच्चिदानंद सिन्हा किसके साथ जुड़े थे? भारत छोड़ो आंदोलन, दांडी मार्च, सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर इनमें से किसी के साथ नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इनमें से किसी के साथ जो है सच्चिदानंद सिन्हा नहीं जुड़े थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? बाबर, जहांगीर, अकबर या फिर बहादुर शाह। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अंतिम मुगल सम्राट जो था वो बहादुर शाह जफर था। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय गणतंत्र के प्रथम राष्ट्रपति के लिए राजेंद्र प्रसाद का नाम किसने प्रस्तावित किया था? जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल या भीमराव अंबेडकर। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भारतीय गणतंत्र के प्रथम राष्ट्रपति के लिए जो है राजेंद्र प्रसाद का नाम जो प्रस्तावित किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तावित किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, प्रत्येक राज्य में महाधिवक्ता की नियुक्ति निम्नलिखित में किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल, राष्ट्रपति, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो प्रत्येक राज्य में महाधिवक्ता की नियुक्ति जो है वो राज्यपाल के द्वारा की जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बिहार में धन विधेयक पेश करने के पूर्व राज्यपाल की अनुमति अनिवार्य है या राज्यपाल का डैश अधिकार है, न्यायिक, कार्यपालिका, विधायकी या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो विधायकी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में कौन से सुमेलित है? हीराकुंड बांध गोदावरी नदी पे है, भाखड़ा बांध सतलज नदी पे है, नागार्जुन कावेरी पे है, या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो भाखड़ा बांध जो है ये सतलज नदी पर है, ये सही है, बाकी बात सब गलत है। तो भाखड़ा बांध सतलज नदी पे स्थित है। नेफेड संबंधित है, नेफेड जो है ये किससे संबंधित? उर्वरक से, खरपतवार नियंत्रक से, कृषि उपजाओं के विपणन से या दूध उत्पादन से। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है ये कृषि उपजाओं के विपणन से संबंधित है, नेफेड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी कक्षा में उपग्रह का छोटा हिस्सा अलग होता है तो सीधे पृथ्वी पर गिरेगा, सर्पिल गति से पहुंचेगा, अंतरिक्ष में घूमता रहेगा या पृथ्वी से दूर होगा। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो किसी कक्षा में उपग्रह का छोटा हिस्सा अगर टूट जाता है तो वह अंतरिक्ष में घूमता रहेगा। ठीक है, वह अंतरिक्ष में घूमता रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है। बाल्टिक समुद्र को उत्तरी समुद्र से मिलाने वाला नहर कौन है? कील नहर, स्वेज नहर, पनामा नहर या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बाल्टिक समुद्र को उत्तरी समुद्र से मिलाने वाला नहर जो है वो कील नहर है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। बिहार में लाल बलुई मिट्टी का विस्तार पाया जाता है रोहतास के पठारी भाग में, कैमूर के पठारी भाग में, रोहतास एवं कैमूर के पठारी भाग में या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है रोहतास के कैमूर के पठारी भाग में जो है वो बलुई लाल मिट्टी पाई जाती है, विस्तार पाया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिहार में विद्युत आपूर्ति सर्वप्रथम कहाँ आरंभ हुई? दार्जिलिंग जो असम में है, चेन्नई, मैसूर या फिर तिलैया में। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है दार्जिलिंग असम में जो है विद्युत आपूर्ति सर्वप्रथम भारत में आरंभ किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ऊर्जा क्षेत्र द्वारा जिन प्रमुख समस्या का सामना किया जा रहा है वे हैं बढ़ती हुई तेल कीमतें, तेल आयात बिल में वृद्धि, रुग्ण एस ई बी एस या फिर उपयुक्त सभी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इन सभी जो है ये उपयुक्त सभी में बढ़ती हुई तेल की कीमत, तेल आयात बिल में वृद्धि, रुग्ण एस ई बी एस, ये सारा चीज़ जो है ऊर्जा क्षेत्र द्वारा प्रमुख समस्या का सामना किया जा रहा है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1948 ईस्वी में सर्व भारत सर्व भारत की कितनी प्रतिशत चीनी मिलें बिहार में स्थापित थी? तो बताइए पंद्रह दशमलव आठ परसेंट, बाईस दशमलव सात परसेंट, तीन दशमलव चार सात परसेंट या फिर चौबीस दशमलव छः परसेंट। तो इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा होगा। तो इसका राइट आंसर जो है वो बाईस दशमलव सात प्रतिशत जो है उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में बिहार में चीनी मिलें स्थापित थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर जमीन की फिजा ना हो तो आसमान नजर आता है, बेरिंग, सफ़ेद, नीला या फिर तारीख। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो तारीख नजर आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है विकिरण पायरोमीटर से कितना तापक्रम मापा जा सकता है? 100 से 250 डिग्री सेंटीग्रेड, 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक, या फिर 250 डिग्री से 500 डिग्री सेंटीग्रेड, या फिर 500 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो विकिरण पायरोमीटर से जो है तापक्रम 500 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर मापा जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नाभिक की विखंडन में ट्रिगर क्या है? इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, पॉजिट्रॉन या फिर प्रोटॉन। तो बताइए नाभिक विखंडन में ट्रिगर क्या है? तो न्यूट्रॉन है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है उच्च वोल्टेज को निम्न वोल्टेज में बदलने के लिए, निम्न वोल्टेज को उच्च वोल्टेज में बदलने के लिए, या फिर डीसी को एसी में बदलने के लिए, या फिर एसी को डीसी में बदलने के लिए। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो रेक्टिफायर का प्रयोग जो किया जाता है सिंपली वो एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए, बदलने के लिए किया जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अम्ल वर्षा मुख्यतः किस गैस के कारण होती है? N two, C O two, S O two या फिर सी ओ। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अम्ल वर्षा जो है वो सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होती है, जिसका ऑप्शन नंबर सी सही है। ठीक है, अम्ल वर्षा सल्फर डाइऑक्साइड SO2 के कारण होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कांसा मिश्र धातु है, कॉपर और टीन, कॉपर टीन और फास्फोरस, कॉपर और जिंक, कॉपर जिंक और निकेल। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो कांसा जो है मिश्र धातु कॉपर और टीन से मिलकर कांसा का निर्माण किया जाता है। ठीक है, कांसा मिश्र धातु है कॉपर और टीन के। तो इसका right answer option number A. चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
निम्नलिखित में कौन नाइट्रोजन चक्र में भाग नहीं लेता है? जीवाणु, CO2 carbon dioxide या HNO3 या NH3। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो नाइट्रोजन चक्र में CO2 जो है वो भाग नहीं लेता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अनुवांशिकी उत्परिवर्तन इसमें होता है, डीएनए, आरएनए, क्रोमोसोम्स या राइबोसोम्स। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो अनुवांशिकी उत्परिवर्तन जो है वो क्रोमोसोम में होता है। ठीक है, क्रोमोसोम में होता है, option number C is right. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एपिडर्मिस रोग संबंधित है, गला, कान, त्वचा या फिर नाक से। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो त्वचा रोग से संबंधित है। एपिडर्मिस जो है ये त्वचा रोग से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में कौन प्रोटीन का सबसे समृद्धि स्रोत माना जाता है? उड़द, ब्लैक ग्राम, चना, बेंगल ग्राम, मटर या फिर सोयाबीन। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? तो प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत जो है वो जो है सोयाबीन को माना जाता है। ठीक है, सोयाबीन को माना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हमारे पास पौधों के लिए अच्छा उर्वरक है। पौधों के लिए कौन सा अच्छा उर्वरक है? कंपोस्ट, अमोनिया, लाइम का सुपर फॉस्फेट या फिर यूरिया। तो पौधों के लिए अच्छा उर्वरक जो है यूरिया को माना जाता है। ठीक है, अच्छा उर्वरक जो है वो यूरिया को माना जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मेमोरी क्षमता के माप से संबंधित नहीं है, जीबी, टीबी, एचबी या जेडबी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो जो है मेमोरी से संबंधित कौन सा माप नहीं है, क्योंकि जीबी मेमोरी से संबंधित है, टीबी भी है और जेडबी भी है, लेकिन एचबी जो है ये मेमोरी से संबंधित नहीं है। ठीक ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एचबी जो है ये मेमोरी से संबंधित नहीं है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। सी एम ओ एस डैश होता है, बैटरी चालित memory chip, basic input output system, storage device या कैश मेमोरी ऑपरेटिंग सिस्टम। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो बैटरी चालित मेमोरी चिप होता है। सी एम ओ एस जो है ये बैटरी चालित मेमोरी चिप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कह रहा है रात में आकाश में सबसे चमकीले तारे कौन से हैं? कैनोपस, सीरियस ए, वेगा या स्पाइरल। तो बताइए स्पाइका, सॉरी देखिए तो इसका राइट आंसर बताइए क्या हो जाएगा? तो रात में सबसे अधिक चमकीला तारा जो है वो सीरियस ए है। ठीक है, सीरियस ए है। इसका right answer option number B हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, एक ग्लेशियर में गहरी दरार को क्या कहा जाता है? क्रेविस, क्रेवासे, क्रैक या क्लैप्ट? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो एक ग्लेशियर में जो दरारें उत्पन्न हो जाती है उसे क्रेवासे कहा जाता है, ठीक है, क्रेवासे कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, निम्नलिखित में से ब्राजील की आधिकारिक भाषा का नाम क्या है? पुर्तगाली, जर्मनी, इटालियन या ब्राजीली? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ब्राजील की आधिकारिक भाषा का नाम जो है वो पुर्तगाली भाषा है, ठीक है, पुर्तगाली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, लोकसभा से निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम उम्र क्या है? अठारह, इक्कीस, सोलह या फिर पच्चीस? तो लोकसभा से निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम उम्र जो है वो 25 साल है, ठीक है, न्यूनतम उम्र 25 साल है। इसका right answer option number D. चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है, क्वींसबेरी नियम नामक कोड का अनुकरण किस खेल में किया जाता है? टेनिस, क्रिकेट, मुक्केबाजी, घुड़सवारी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो क्वींसबेरी नियम जो है ये मुक्केबाजी खेल में किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न युगों को सुमेलित करना है। श्री बलीराम भगत, मौलाना मजरुल हक, आचार्य शिव पूजन सहाय, गुरु गोविंद सिंह। देखिए यहाँ पे सूची एक और सूची दो यहाँ पे दिया गया है। पहला उनवास, पटना, बापुरा या पटना सिटी, ये उनका जन्म स्थान से संबंधित है, ठीक है। तो बताइए इसका जो है कूट कौन सा सही है, ठीक है। तो इसका कूट जो है ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है। चलिए देखिए पहला का जो है वो तीसरा हो जाएगा। बलिराम भगत जो है वो कहाँ से संबंधित है? तो वो जो है बाहपुरा से संबंधित है, ठीक है। मौलाना मजरुल हक जो है यह संबंधित है, यह उनवास से संबंधित है। उसके बाद आचार्य शिव पूजन सहाय जो है यह कहाँ से संबंधित है? तो ये जो है आचार्य शिव पूजन सहाय जो है कहाँ से संबंधित है? तो यह पटना से संबंधित है। उसके बाद देखिए गुरु गोविंद सिंह जो है ये कहाँ से संबंधित है? तो पटना सिटी से संबंधित है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका कोड सही होगा। चलिए देखते हैं, ये हमारा इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है। और देखिए यहाँ पे जो है कह रहा है कि निम्न में से कौन बिहार का पहला उर्दू का समाचार पत्र था? तो इनमें से कौन बिहार का पहला उर्दू का समाचार पत्र था? नूरुल अवतार, राप्त गोप्तर या कॉमरेड या फिर अनवारे सुहालवी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिहार का पहला उर्दू का समाचार पत्र जो था नूरुल अवतार था, ठीक है।
पहला समाचार पत्र कौन था? तो नूरुल अवतार था। दोस्तों इस वीडियो का आपको pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरह के अपडेट आपको सबसे पहले पहुँचे। और अभी बीएड के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अभी तक आपने नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।